में दबंगों के दलित युवक से मारपीट और मुंह पर पेशाब करने को लेकर आम आदमी पार्टी ने प्रदेश कार्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर प्रदेश की भाजपा सरकार पर जमकर हमला बोला। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में आम आदमी पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता रमाकांत पटेल, लोकसभा की सचिव और हुजूर विधानसभा से आप प्रत्याशी रविकांत द्विवेदी मौजूद थे। प्रेस कॉन्फ्रेंस में रीना सक्सेना ने घटना को बेहद ही शर्मनाक बताते हुए कहा कि भाजपा सरकार में आए दिन दलितों और आदिवासियों पर अत्याचार की घटनाएं सामने आ रही है। उन्होंने कहा कि भाजपा राज में कानून व्यवस्था पूरी तरह चौपट हो गई और बदमाशों दबंगों के हौसले बुलंद हो रहे हैं।
देखिए, अगर प्रेस वार्ता का मुद्दा है तो तात्कालिक मुद्दा तो जो हमारे रामेश्वर अहिरवार हैं, जो कि वहां के चौकीदार थे, चौपड़ा कला के सरकारी कर्मचारी हैं, उनके ऊपर वहां के सरपंच ने, जो कि बीजेपी पार्टी से जुड़े हुए हैं, उनके द्वारा वहां पर उनकी टांग तोड़ी गई, उनको जंगल में ले जाके मारा कूटा गया और जैसा कि एफ I R में दर्ज हुआ है उसके अनुसार उसके उनके ऊपर पेशाब किया गया। ये जो अमानवीय कृत्य हुआ है और ये जो दुर्दांत तरीके से उनकी टांग तोड़ी गई है, वो युवा है, उनचास ईयर का एज का है।